वो कहती हैं कि जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं वो पहले से कमज़ोर हो गई हैं, यहाँ तक कि आप पर तानाशाह या डिक्टेटर होने का भी आरोप लगता है। इसको आप कैसे देखते हैं?
पार्लियामेंट के अंदर डिबेट करने के लिए बार बार हम कह रहे हैं आइए, लेकिन इनको लगता है कि हमारे पास कहने को कुछ है नहीं, कहने वाले भी लोग नहीं हैं। इनके जितने नए एमपी आए हैं ना, वो आके मुझे कहते हैं कि साहब हमारे तो पाँच साल बर्बाद हो गए। मैंने कभी उनके नेताओं को कहा, मैंने कहा आपको करना ऐसा करो, एक घंटा आपके यंग जो फर्स्ट टाइम एमपी है उनको मौका दो, फिर डिस्टर्ब करो, बाद में करो डिस्टर्ब। इनको जीवन में ये सब मैं कह चुका हूँ जी इनको। मेरी कोशिश रही है कि ये लोग कुछ करें, लेकिन दुर्भाग्य है कि Congress का ये परिवार, उनके लिए लोकतंत्र मतलब उनका सत्ता में होना, वे आज भी ये स्वीकार करने को तैयार नहीं है कि दस दो हज़ार चौदह से इस देश में कोई दूसरी सरकार देश के ने चुनी है, मन से स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। और इसलिए वो हर जगह पे उनका, उनके मैनिफेस्टो के मुद्दे अगर आप इम्प्लीमेंट कर रहे हैं तो भी उनको बुरा लग रहा है। उनकी कही हुई बातें आज अगर आप इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, उनको तो खुशी होनी चाहिए, भाई ये तो हम कहते थे आप कर रहे हैं, अच्छी बात है, हमें मौका नहीं मिला। प्रणब मुखर्जी कहते थे, आपने उनकी किताब में देखा होगा कि मेरे साथ जो उन्होंने काम किया वो कितना डेमोक्रेटिक वे में काम हुआ, राष्ट्रपति की इंस्टीट्यूशन की कितनी प्रतिष्ठा हमने बढ़ाई है। सुप्रीम कोर्ट, मुझे बताइए, ऊपर से लोग कहते हैं कि सरकार की तो सुप्रीम कोर्ट में कोई चलती ही नहीं है, हम पर तो आरोप ये है जी। और उसमें हमारा, हम लोग एबिलिटी के लिए क्वेश्चन किया जा रहा है। इसका मतलब पहले कुछ एबल लोग थे जो जुडिशरी को मैनेज करते थे और वो इंस्टीट्यूशन ठीक थी। मैं मानता हूं मुझे क्यों मैनेज करना चाहिए, कानून कानून का काम करेगा।